बंत्री भजनलाल जाटव ने पद्भार ग्रहन कर लिया है पद्भार ग्रहन करने से पहले विशेश पूजा अर्जना की गई उनके कई प्रशनसक और समर्थक यहाँ पर मौझूद रहे इसी दोरान हमारे सयोगी निर्मल तिवारी ने उनसे खास बातचीत की अब भी सुनि किस तरह की विवस्ता हैं किस तरह की चुनोतियों को लेकर के आप सामने आगे बढ़ेंगे बिल्कुल चुनोती कोई भी हो चोटी हो बड़ी हो चुनोती हमेशा शुकार करनी चाहिए और जहां ऐसा हमारे पास नितित हो मुकमंत्री आलेनियास हो गहलो जी जैसा तो फिर चुनोती कोई भी हो इसको हम शुकार करने के लिए तैयार हैं और उनके दिशा निर्देश अंसार जो हमें दिशा निर्देश मिलेंगे राजिस्तान के जनता कहत्में लगातार वो तीसरी वार मुकमंत्री हैं और राजनिती का देखे तो जितनी हमारी उम्र है उतना उनक जीवन है तो आप समझ सकते हैं उनका जो दिशा निर्देश मिलेगा हम अपनी तरब से कोसिज करेंगे कि राजिस्तान की जनता को किसी तरह की अशुदा ना हो और सडकों का किस तरह से हम लोग नभी निकरेन करा हैं नई सडकों का निर्मांड करें और quitter in Griff cup सब्सक्राइब तो अब तक तो उन्से बड़ा अच्छा समन्वे रहा है चाहए पूरु में चाहए पाइलेट साहब बंतरी रहे हूँ या उससे पहले बाजपागी सरकारों अब आप भी हैं अब आप किस तरह से समन्वे स्थापित करेंगे बड़े चार बड़े एक्सप्र कोरीडर तैयार हो रहा है तो क्या लगता है कि अब आगे वाले जो ग्रीन हाइवेज को लेकर के कोई योजना डिपार्टमेंट के अधिकारियों के साथ बनेगी बहुत सारी केंदर और राज के बीच में जो योजना है उनमें समन्वे बनाने कि किस तरह से प्रयास होंगे मैं तो यह कहता हूँ रहा है सड़क हो चा पानी हो चा शिक्चा हो कभी कोई पार्टी नहीं देखती राजनीतिक दल से उपर लोगों को काम करना चाहिए सड़क बनती है उसमें भारते जंता पार्टी के लोग भी चलेंगे और चाहे वो कॉंगरिस पार्टी के अन्दल के चलेंगे और मुझे पूंड उम्मीद ने हैा 25 के 25 यहाँ पर MP है कही यहाँ पर सेयोग में मिलेका मुझे पूंड आसा है कि महीं के इंदल की सरकार में सतरीC रहना है और डिपार्टमेंट के साथ आज क्या किसी तरगी कोयी उप चाहिक बैठक ले न की कि कोशिश् स्प्त बिल्किल बिल्कुल आज हम लोग पूरा डिपार्टमेंट के साथ मीटिंग करके जो भी हम तमाम जो हमारे चाहिए पीमजेस भाई यह है और जो तमाम योजना हैं उन सब लोगों के बिठाके और मीटिंग करेंगे और जहाँ जहाँ हम लोगों को कमी दिखेगी उन अदकार नहीं रही तीन साल के अंदर आपने जिस तरह के बज़ट राजिस्तान के तीन बज़ट आप लोगों ने देख लिए कहीं कोई जंता में कहीं एक परसेंट भी नेगरिटी नहीं है यदि नेगरिटी होती तो आप समझो कि इतना भारी भाहुमत नगर पाल का नगर निगम त तमाम जो चुनाव हो हैं पेंचेद राज के बाई एलेक्शन के बहुत भी थरीन परफर्पोर्मेंट रही है अब भारतिय जन्टा पार्टी हतासा है और निरासा है और निश्चित तोर पर अब उत्तरप्रदेश के अंदर जो तमाम एलेक्शन होंगे उन पर भारतिय जन अब हम तो कहते हैं कि उत्तर प्रदेश और तमाम राज़ों में भी हमारी कॉंग्रेश पार्टी की सरकार बनेगी आपके पूर विवाग में आपके प्रिशासनिक शम्ताओं की बड़ी की जाती थी और माना जाता था अब भजनलाल जाता है वाला फॉर्मॉला प्यवडी के लिए क्या होगा प्यवडी को फॉर्मॉला की बढ़ जाता है तूर पूरी राजिस्तान की जनता को कितना बेहतरीं हम लोग सड़क दे सकें, यह हमारी राजिस्तान सरकार की जिम्मेदारी है बहुत बहुत दन्यवाद आप देख सकते हैं बजनलाल जी का आत्म इश्वास उनकी संजीत की तो निश्य तोर पर कहा जा सकता है कि जब चीजें आगे बढ़ेंगे आज पदबार समवाला है तो निश्य तोर पर डिपार्टमेंट से संबंदित काम भी आगे बढ़ेंगे प्रदेश के विकास में भी आपका योगदान एहम रहेगा कैमरेपरसंट विजय के साथ निर्मलती वरी फर्स इंडिया न्यूज जैपुर